नमस्कार दोस्तो रिलेवे की पाट चला हुए आपका स्वागत है दोस्तो यहाँ पर रेलवे गुरूप डिए की जो फिजीकल टेस्ट होता है उस्में दोस्तों एक बहुत बड़ा परिवर्थन या पर किया गया है और दोस्तों यह जो परिवर्थन है कहींद इस कहीं इस नोटिस डाल कर सभी छात्रों के लिए ये अपडेट या पर दी है चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को से पहले आपसे रिक्वेस्ट है रेले भरती के लेटिस्ट एंड अथेंटिक पाने के लिए चैनल को जरूर सस्क्राइब कर दीजिएगा तो आप किसी भी र आपरेंटिस तो यहां पर देखिए यहां पर इसको मैं डाउनलोड करता हूँ अब दोस्तों क्या होता है रेल्वे में एक क्या होता है कोर्स होता है जिसे अपरेंटिस पोलते है और इसमें वही रेल्वे की बहुत सारी चीज यहां पर सिखाए जाती है तो यह जो कोर्स ह लीज होता है उसमें क्या होता है कि जो भीरते वह लगातार मांग कर रहे थे बहुत दिनों से कि हमें doing डाइरेक्ट जोब दिया जाए रेलवे के अंदर यह बहुत दिनों से लगातार यह सेलसला जारी था रेकर रेलवे ने यहाँ पर पहले किलेर कर दिया था कि भाई हम आपको डाइरेक्ट जोब नहीं देंगे यह रूल के खिलाफ हो जाएगा फिर तो हमें जो कम्पिटीशन है उसकी जरुदी नहीं पडिकर डाइड वेकेंसी डाइरेक्ट जोब आपको देंगे तो फिर उनने कहीं नहीं लिया कि भाई हम आपको लेवल बन में यहां कि गूरूप डी के अंदर जो वेकेंसी आएगी उनमें आपको 20% सीट यहां पर रिजर्व करेंगे चलो उसमें अब जो परिवर्तन किया गया ना कईन कहीं उससे आपको यहां पर एक घटका लग जाएगा देखें यहां पर देखते हैं नोडिस फॉर सीसी एस यानि जो आपके कोर्स एक्ट अपरेंटिस करते हैं उनके बारे में हैं यहां पर देखेंगे मिनिस्ट्री ओफ रिजवे ने जो टरॉम्स ओडर है यह ना जो आपके जो ए आरवी नंबर है रिजवे का जो आपके 922 जो रिल्वे कि कमेटी है वो ड प्रेक्शनमर 22 से यहां पर नीचे निने लिया गया है जो निमन प्रकार हैं यहां पर आप देखेंगे पहला निने लिया गया है कि जो अप्रेंटिस करते हैं रेल्वे में बिल बी गिवन ड्यू विया यहां पर यहां पर देगी अब दीकिए वेटफ क्या है यहां पर उला कहा है वह वेटेश देगी जिनों ने में टरेंटिस कर रह रहे हैं रेलवे में हाना तो final merit में दोस्तों इनको क्या करेगी final merit के बाद इनको क्या करेगी weightage देगी अब दोसे weightage क्या हो सकता है already भाई जो आपके apprentice सबाले होते हैं उनको पिछली बार आपको पता होगा 2018 में जो minimum qualifying marks होते हैं आलिस प्रतिशत 35 प्रतिशत 30 प्रतिशत उन पर दोस्तों सलेक्शन किया था पिछली बार जबकि जनरल गनिरेटी का तो आपको पता है कि 80-80 प्रतिशत गई थी कही जोनल रेलवे से लेकिन दोस्तों फिर भी आपर रेलवे बोल रहा है कि जन्हों ने भी यहाँ पर training complete कर रखी है उनको यहाँ पर final merit के बाद final merit जो है उसमें दोस्तों क्या करेंगे हम क्या देंगे weightage देंगे हना पहली लाइन तो यह और दूसरी सबसे बड़ी लाइन है कि जो इन्हों ने भी अप्रेटिस कर रखी है railway establishment है वो यहाँ पर उनको physical efficiency test मुक्त रखता है यह नहीं दोस्तों इन्हें physical देने की जरुरत ही नहीं है और कहीं दोस्तों मैं मानता हूँ कि यह जो निर्णा है जो सेकिंड वाला वो दोस्तों मेरे साब से थोड़ा गलत है क्योंकि दोस्तों देखिए railway में क्या होता है कि आपको पता है वो आपको पता है Track Maintainer की है और Track Maintainer का काम जो है आपको पता है कितना हार्ड होता है अगर ऐसे में Physical Efficiency Test टेस्ट रेलवे याँ पर क्वालिफाई नहीं करवाता है तो कहीं नगहीं दोसों एक बहुत बड़ी प्रोब्लम हो जाएगी इतना easy काम नहीं होता है ट्रेक Maintainer में क्योंकि मैं एक खुड ट्रेक Maintainer हूँ तो ऐसे में अगर आप Physical Efficiency Test नहीं करवाते हैं तो कहीं नगहीं मेरे साब से ये Student के जो आपके Student है जो जिन्होंने Apprentice नहीं कर रखी है उनके लिए तो प्रोब्लम है ये तो जितने भी यहाँ पर जिन्होंने Apprentice कर रखा है वो तो सीधे पास हो जाएंगे और पहले दान में रेल्वे खुद कह रही है कि हम फाइनल मिल्ट पर उनको अलग से रिलेक्शन देंगे फिर तो मतलब ही नहीं रहा इसका मतलब है कि रेल्वे जो है अप्रेटिसे वालों को ज्यादा महत्व दे रहा है अब देखे वैसे दो रेल्वे का जो अक्ट एमप्रेटिसेब 1961 है उसके नुसर दिया जाना हम सही है लेकिन दोस्तों ये जो छूट है कहीं कहीं बाद में अगर कोई चेंजिस होता है ना तो मैं आपके सामने एक बार जो अपना गुरूपडी का नोटिफिकेशन है वो भी आपके सामने खोल लेता हूं तो मैंने आपके सामने ये आरार्ची का जो सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन है ये आपके सामने मैंने खोल रखा है और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर अक्ट एमपरिटी से के लिए कितनी वेकेंशी है वो आप देख सकते हैं CCAC के लिए देखें यहाँ पर आप देख सकते हैं यह रहा CCAC और यहाँ पर आप देखें टोटल जो आपकी वेकेंशी है ना इनके लिए को दो चीज़ तो एक तो 20,700 जो वेकेशी है वो आपके subscribe ले जाएंगे 20,700 या आपके कौन ले जाएंगे आपके जो अपपनेंटिसे वाले दोस्तों आपके ऐसे ही चले गई जो आपके नॉर्मल कंडिट है ना उनके लिए नहीं है 46,000 यानि कि आपके लिए आपके लिए आप्रोक्षमेंट लिए बाने तो 57-58,000 सीटे हैं जो आपके लिए हैं आप दोस्तों वैसे तो सीटे कोई कम नहीं है लेकिन थोड़ा फरक ब आप दिल थोड़ा मत कीजिए रेलवे के निने के सामने हम कुछ नहीं कर सकते बस यह है कि आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो यहां पर थोड़ा अच्छे से कीजिए कि भई अब जो सीटे हैं थोड़ी यहां पर कम हो गई है बागी दोस्तों कोई भी अप्डेट आएग तो उसका अप्डेट आपको हमारे चैनल मिल जाएगा तो इस वीडियो को शेर कर दीजेगा और चैनल पर आप नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस जो रेलवे का ओडर इसके बारे में क्या आपका सजिशन है आप हमें कमेंड कर सकते हैं मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक जैहिन वंदिमातर